Welcome student. तो आज हम सीखेंगे Orthographic projection को। तो Orthographic projection होता क्या है? Orthographic projection में हमें एक 3D object दिया होता है और उसको हम तीन व्यूज़ में कन्वर्ट करते हैं, जो कि हमारे पहला व्यू हमारा front view है, then top view and then side view. यानी हमारे पास एक 3D object होगा, उनको हमें तीन व्यूज़ में ड्रॉ करना है। इस कन्वर्जन को हम Orthographic projection बोलते हैं। तो, तो जो क्वेश्चन है वो मैंने आपकी स्क्रीन पर शो कर दिया है। तो ये हमें एक ऑब्जेक्ट दिया हुआ है जो कि 3D object है, जिस, जिसके सारी डायमेंशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसको हमें Orthographic projection में कन्वर्ट करना है। क्वेश्चन में आपको ऑलरेडी दिया होगा, जैसे कि यहाँ पर ये एरो लगी हुई है और दिखा रखा है front view, यानी क्वेश्चन में आपको दिया होगा कि आपको front view किधर से कंसिडर करना है। Then this is your front view and this is your top view, यानी ऊपर से आप देखेंगे तो ये आपका top view होगा और साइड से देखेंगे तो ये आपका side view होगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास तीन व्यूज़ हैं, तो इसलिए हम यहाँ AutoCAD में एक और लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ बिल्कुल बीच में। तो यहाँ पर मैं एक लाइन और ड्रॉ कर रहा हूँ जो रिप्रेजेंट करेगी x one y one line को। तो यहाँ पर ऊपर की साइड मैं लिख रहा हूँ एक्स वन और यहाँ नीचे की साइड हम लिख देंगे वाई वन। तो ये हमारी एक्स वन वाई वन वाली लाइन है। इसके बाद यहाँ पर हमारा front view आएगा, यहाँ पर top view आएगा और यहाँ पर side view आएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर front view ड्रॉ करेंगे ऊपर की साइड। जैसे कि आपको पता होगा फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में एक्स वाई लाइन के ऊपर हमारा front view आता है और एक्स वाई लाइन के नीचे हमारा top view आता है और यहाँ कहीं हमें side view मिलेगा। तो चलिए हम यहाँ पर पहले front view ड्रॉ कर लेते हैं। तो इसके लिए आपको क्वेश्चन में देखना होगा, यहाँ से जब आप देखेंगे तो ये आपका front view है। इसका मतलब ये है कि you are watching from this side. तो जब आप यहाँ से इस ऑब्जेक्ट को देखेंगे तो आपको ये हैचिंग लाइंस वाला पोर्शन दिखेगा, यानी इस ऑब्जेक्ट का सिर्फ ये हैचिंग लाइंस वाला पोर्शन ही आपको दिख पाएगा। तो चलिए हम शो कर देते हैं कि आपको front view में कौन कौन सी चीज़ें दिखेंगी। आपको ये पूरी की पूरी लाइन दिखेगी जो यहाँ से यहाँ तक है। इसके बाद आपको ये वाली एज दिखेगी, ये एज दिखेगी और ये एज दिखेगी। तो ये पूरा पोर्शन है जो आपको front view में दिखेगा। चलिए पहले हम इसको ड्रॉ कर लेते हैं। ये देखिएगा टोटल डिस्टेंस जो है वो 25, 25 और 25 यानी 75 mm की है। सबसे पहले हम यहाँ पर ये नीचे वाला पोर्शन ड्रॉ करेंगे, उसके बाद हम ये ऊपर वाला पोर्शन ड्रॉ करेंगे। यानी नीचे वाले पोर्शन में जो पोर्शन हमें front view में दिखेगा पहले हम वो ड्रॉ करेंगे। तो ये है हमारा 25 mm का ये पोर्शन हमें विजिबल होगा, फिर 25 mm का ये पोर्शन भी विजिबल होगा और 25 mm का ये पोर्शन भी विजिबल होगा और जिसकी हाइट है 12 mm। तो हम यहाँ पर पहले वो ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप लाइन पर क्लिक करेंगे, ऑब्जेक्ट आपने ऑलरेडी सिलेक्ट किया हुआ है ऑब्जेक्ट लेयर। इसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, इस डायरेक्शन में आप लिखेंगे 25, एंटर करेंगे। देन अगेन इस डायरेक्शन में फिर से 25 लिखेंगे, एंटर करेंगे। देन अगेन फिर से 25 लिखेंगे, एंटर करेंगे। ये हमने इसलिए किया है ताकि आपको विजिबल हो जाए जो आपकी स्प्लिट, ये जो लाइन है ये स्प्लिट वे में ड्रॉ होगी। इसके बाद आप यहाँ पर ऊपर की डायरेक्शन में 12 लिखेंगे, एंटर कर देंगे। देन इस डायरेक्शन में आप यहाँ से प्रोजेक्शन ले लेंगे ये वाला, ओके, और यहाँ क्लिक करेंगे। ये देखिएगा यहाँ से आपको ये प्रोजेक्शन गाइडिंग लाइन आ जाएगी। इसके बाद क्लिक करने के बाद यहाँ मिला देंगे तो ये हमारा ड्रॉ हो गया है। इसके बाद फिर से आप लाइन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एंड पॉइंट सर्च करेंगे। ये रहा देखो एंड पॉइंट, ये एंड पॉइंट है पहले वाले 25 mm ब्लॉक का, तो आप यहाँ से यहाँ मिला देंगे।
इसके बाद फिर से लाइन पर क्लिक करेंगे, दूसरे वाली लाइन का एंड पॉइंट सर्च करेंगे, ये रहा वो एंड पॉइंट और यहाँ से यहाँ मिला देंगे। आप चाहे तो इनकी डायमेंशन दिखा सकते हैं। आप यहाँ पर लीनियर पर क्लिक करेंगे, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आप विजिबल करेंगे तो ये आपकी 25 होगी। देन अगेन आप लीनियर पर क्लिक करेंगे, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस अगर आप शो करेंगे तो ये भी आपकी 25 होगी, जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ था। तो ये आपने विजिबल कर दी है 25 mm 25 mm की लाइन, और इसकी हाइट अगर आप शो करेंगे यहाँ से यहाँ तक तो ये आपकी 12 mm होगी, जैसे कि ये आप देख पा रहे होंगे। तो ये आपकी 12 mm की डिस्टेंस है। तो हमने ये नीचे वाला पोर्शन शो कर दिया है जो हमें front view में दिखेगा। इसके बाद इस इस कॉर्नर के जस्ट ऊपर यहाँ से हमें 25 mm की हाइट दिखेगी और यहाँ से यहाँ तक की ये एज दिखेगी जो कि 20 mm की है। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे वापस से लाइन पर और यहाँ पर ऊपर की डायरेक्शन में 25 mm की लाइन ड्रॉ करेंगे और इस डायरेक्शन में आप ड्रॉ करेंगे 20 mm। तो ये हमने यहाँ तक ड्रॉ कर दिया है। उसके बाद यहाँ से एक स्लोप दिखेगा, इसके बाद यहाँ से स्लोप वाली एज दिखेगी जो कि यहाँ पर है, ये वाली एज, ये वाली एज आपको विजिबल होगी, बट ये एज की डिस्टेंस हमें नहीं दी है, बट हमें ये पता है कि इस वाले कॉर्नर से ये 20 mm की डिस्टेंस पर फिनिश होगी। ये जो स्लोप है तो ये 20 mm की डिस्टेंस पर फिनिश होगा इस वाले कॉर्नर से। तो हम यहाँ पर एक और लाइन ड्रॉ कर रहे हैं जो कि ओवरलैपिंग लाइन होगी। यहाँ से यहाँ से इस डायरेक्शन में हम एक 20 mm की लाइन ड्रॉ करेंगे और इसके बाद F8 प्रेस करेंगे ताकि हम डायगोनल लाइन ड्रॉ कर सकें और यहाँ से यहाँ पर हम इस एंड पॉइंट पर मिला देंगे। तो देखिएगा अगर मैं मेज़र करके दिखाऊं तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे यहाँ से यहाँ पर, तो ये डिस्टेंस ऑलरेडी आपको 20 mm दी गई है और यहाँ से यहाँ तक, ये यहाँ से यहाँ तक ये डिस्टेंस भी आपको 20 mm दी गई है और ये वाली जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक ये आपको 25 mm दी गई है। तो ये आपने यहाँ पर ड्रॉ कर दिया है इसका front view, इस ऑब्जेक्ट का front view आप ड्रॉ कर चुके हो। इसके जस्ट नीचे हमारा top view आएगा। तो ये आपको पता ही होगा कि front view के जस्ट नीचे हमें top view मिलता है। तो हम यहाँ पर प्रोजेक्शन लाइंस ड्रॉ करेंगे नीचे की डायरेक्शन में। अब ये देखिएगा कि यहाँ पर डायमेंशन हमने सारी शो कर दी है, बट सारी डायमेंशन शो करने की वजह से ये क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा बल्कि हो जाता है, तो हम यहाँ पर डायमेंशन शो नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर ये डायमेंशन को डिलीट कर दे रहे हैं। ये सिर्फ डायमेंशन मैंने आपको शो करने के लिए दिखाई थी ताकि आपको पता चल जाए कि ये कितने कितने डायमेंशन का है, बट हमें ये शो नहीं करना, हमें सिर्फ व्यू शो करना है कि किस तरीके का दिखेगा। तो इसलिए हमने डायमेंशन को हटा दिया है ताकि आपका जो front view, top view और side view है वो क्लियरली विजिबल हो। अगर आप डायमेंशन शो करना चाहें तो बाद में आप उन डायमेंशन को शो कर सकते हैं। इसके बाद आप प्रोजेक्शन लाइन पर क्लिक करेंगे और लाइन पर क्लिक करेंगे, आपको पता होगा कि front view के जस्ट नीचे आपको यहाँ पर top view मिलेगा। तो यहाँ पर हम नीचे की साइड प्रोजेक्शन लाइन ड्रॉ कर देंगे। इसी तरीके से यहाँ पर भी हम प्रोजेक्शन लाइन ड्रॉ कर देंगे तो इसका top view यहाँ हमें इस दो लाइन के बीच में मिलेगा। तो हम देखते हैं कि जब हम टॉप से देखेंगे तो हमें ये पोर्शन विजिबल होगा, यानी ये वाला पोर्शन विजिबल होगा, ये स्लोप हमें विजिबल होगा टॉप से देखने पर, you are watching from top, तो ये स्लोप हमें विजिबल होगा, एज वेल एज ये वाला जो पोर्शन है ये भी हमें विजिबल होगा। तो हम इनकी डायमेंशन चेक कर लेते हैं। देखिएगा ये वाली जो डायमेंशन है ये 50 की है और ये टोटल जो डायमेंशन है वो 75 mm की है। तो ये पूरी डायमेंशन हमें विजिबल होगी। तो हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो हम यहाँ पे नीचे की डायरेक्शन में एक लाइन ड्रॉ करेंगे जो कि ऑब्जेक्ट लाइन होगी और ये डिस्टेंस होगी 50। 50 लिखने के बाद आप इस डायरेक्शन में जाएंगे, दैट इज़ 25। तो हम स्प्लिट वे में ही ड्रॉ करेंगे। उसके बाद हमें ऊपर की डायरेक्शन में, यानी कि जब हम टॉप से देख रहे होंगे तो हमें ये एज दिखेगी, ये वाली एज अंदर की डायरेक्शन में होगी और ये डिस्टेंस हमारी 12 है। तो यहाँ ऊपर की डायरेक्शन में हम 12 लिखेंगे, एंटर कर देंगे। फिर इस डायरेक्शन में ड्रॉ करेंगे जो कि 25 है, एंटर कर देंगे। देन नीचे की डायरेक्शन में फिर से 12 एंटर कर देंगे। इस डायरेक्शन में 25 एंटर करेंगे और ऊपर की डायरेक्शन में हमारा 50 एंटर, और उसके बाद यहाँ से हम यहाँ तक इसको मिला देंगे। तो ये हमने ड्रॉ कर लिया है यहाँ पर। तो ये देखिएगा हमने ये बेस ड्रॉ कर लिया है, यानी ये जो नीचे वाला पोर्शन है ये हम ड्रॉ कर चुके हैं। बट इसके बाद हमें ये वाला जो फेस है ये भी दिखेगा और ये वाला स्लोप भी दिखेगा। तो इसके लिए हमें फिर से ड्रॉ करना होगा। ये देखिएगा इसकी जो डिस्टेंस है ये 25 है और यहाँ से यहाँ तक ये 20 है। तो हम वापस से यहाँ पर क्लिक करेंगे लाइन पर, यहाँ से एक ओवरलैपिंग लाइन ड्रॉ करेंगे जो कि हमारी 20 डिस्टेंस की होगी। इसके बाद आप इसको नीचे की डायरेक्शन में ड्रॉ करेंगे जो कि 25 होगा, एंटर करेंगे और उसके बाद उस लाइन को यहाँ से यहाँ मिला देंगे। तो ये हमारा ऊपर वाला टॉप फेस है। तो ये जो हमने अभी ड्रॉ किया है ये ये वाला टॉप फेस है जो कि 25 बाई 20 का है। इसके बाद ये वाला स्लोप हमें शो करना है और ये हमारा 20 की डिस्टेंस पर जाकर एंड होता है और इसकी जो ये चौड़ाई है ये हमारी 25 mm की है। तो हम इस कॉर्नर से एक 20 की डिस्टेंस पर यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर देंगे जो कि 25 mm की होगी। तो हमने यहाँ पर क्लिक किया लाइन पर। आप चाहे तो इसका प्रोजेक्शन ऊपर से भी ले सकते हैं। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, लाइन पर क्लिक करेंगे प्रोजेक्शन लाइन पर, तो आप यहाँ से भी इसका प्रोजेक्शन ले सकते हैं लाइक दिस। इस तरीके से भी आप इसका प्रोजेक्शन ले सकते हैं कि ये इतनी डिस्टेंस पर होगा। इसके बाद लाइन पर क्लिक करेंगे और ऑब्जेक्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ से यहाँ तक इसको मिला देंगे। उसके बाद फिर यहाँ से यहाँ मिला देंगे। तो ये आपका स्लोप आ चुका है। बिना किसी डिस्टेंस को मेज़र किए आप इसको ऊपर से प्रोजेक्शन लेकर ड्रॉ कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ से भी प्रोजेक्शन आएगा तो ये वाला भी आप उसी तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये आपका top view है, यानी टॉप से देखने पर आपको कुछ इस तरीके से विजिबल होगा। ये एक्स्ट्रा लाइन जो है हम इसको ट्रिम कर देते हैं।
तो ये हमने यहाँ पर ट्रिम कर दी है एक्स्ट्रा लाइन। तो ये हमने top view ड्रॉ कर दिया है इस ऑब्जेक्ट का, ये हमने front view ड्रॉ कर दिया है और ये top view ड्रॉ कर दिया है। मैं ये वाली लाइन डिलीट कर दे रहा हूँ, वो इसलिए क्योंकि हमने ऑलरेडी ये ड्रॉ कर दिया, अब इसकी ज़रूरत नहीं है। अब आप क्लियरली देख सकते हैं कि front view में देखने पर हमें ये चीज़ दिखेगी। ये देखिएगा, ये वाली जो हैचिंग लाइन्स है, ये पोर्शन दिख रहा था, तो यहाँ पर हमें वही पोर्शन दिखेगा। और टॉप से देखने पर हमें ये ये वाला फेस, ये स्लोप और ये बचा हुआ पोर्शन, तो ये देखिएगा, ये वाला फेस, ये स्लोप और ये बचा हुआ पोर्शन दिखेगा। बट जब हम साइड से देखेंगे तो साइड से हमें देखने पर ये वाला जो फेस है, ये फेस विजिबल होगा एज वेल एज ये स्लोप विजिबल होगा ओनली। तो चलिए इसको भी हम ड्रॉ कर लेते हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ पर एक 45 डिग्री की लाइन ड्रॉ करनी होगी। तो हम प्रोजेक्शन लाइन पर क्लिक करेंगे, इस डायरेक्शन में यहाँ पर इस कॉर्नर पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक 45 की लाइन ड्रॉ करेंगे। जैसे कि आपने प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट में भी पढ़ा था कि अगर जब हम side view ड्रॉ करते हैं तो हमारा यहाँ विजिबल होता है और यहाँ पर 45 की लाइन ड्रॉ होती है। तो हमने यहाँ पर शिफ्ट के साथ एट द रेट प्रेस करना है और टैब के साथ हम एंगल वाले ऑप्शन में चले जाएंगे और यहाँ लिखेंगे माइनस फोर्टी फाइव। माइनस इसलिए क्योंकि नीचे की डायरेक्शन में ड्रॉ कर रहे हैं। तो ये हमने 45 की लाइन ड्रॉ कर दी है। ये जो एक्स्ट्रा लाइन इस ब्रैकेट से बाहर निकली है इसको हम ट्रिम कर देंगे। ये हमने ट्रिम कर दिया है। इसके बाद आपको यहाँ से प्रोजेक्शन लेकर जाने होंगे, तो आप लाइन पर क्लिक करेंगे। प्रोजेक्शन लाइन ऑलरेडी आपने चूज़ की हुई है, तो यहाँ से यहाँ क्लिक करेंगे। और ये मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है कि इस लाइन से थोड़ा आगे तक हम इसको मूव करते हैं ताकि हमारा एरर फ्री हो जाए। तो यहाँ ट्रिम करने के बाद आप यहाँ से इसको डिलीट कर देंगे और यहाँ से ऊपर की डायरेक्शन में ड्रॉ करेंगे लाइन को, यहाँ से इस डायरेक्शन में ड्रॉ करेंगे तो क्लिक कर देंगे। अगेन आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे प्रोजेक्शन, यहाँ से एक्स्ट्रा आगे तक निकाल देंगे और यहाँ से हम इस क्रॉस सेक्शन से ऊपर की तरफ मूव करेंगे। तो ये जो दो प्रोजेक्शन है ये शो करते हैं इसकी चौड़ाई को, ये वाली डिस्टेंस को। तो हमारा ऑब्जेक्ट साइड से देखने पर इतनी डिस्टेंस पर ही होगा, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि ये जो ऑब्जेक्ट की जो 50 एम एम की डिस्टेंस है, तो साइड से देखने पर हमें ये विजिबल होगी। तो ये डिस्टेंस हमें ऑलरेडी यहाँ मिल गई है। इसी तरीके से आप प्रोजेक्शन यहाँ से लेंगे तो ये वाला प्रोजेक्शन यहाँ से यहाँ तक आएगा, एज वेल एज यहाँ से प्रोजेक्शन आएगा इस वाली एज से, तो यहाँ से यहाँ तक, ओके। देन इसके बाद आप यहाँ से प्रोजेक्शन लेंगे इस वाली लाइन से, यहाँ से एक्स्ट्रा कट कर दीजिएगा। उसके बाद आप यहाँ से इस क्रॉस सेक्शन से ऊपर की तरफ मूव कीजिएगा, यहाँ से यहाँ। तो ये वाला जो पोर्शन है ये हमारा शो करता है उस नोच को जो हमें यहाँ पर विजिबल होगी। ये देखिएगा, जब आप यहाँ से देख रहे होंगे तो ये पीछे की साइड हमारा एक कटआउट है, ये यहाँ पर कटआउट है। यहाँ से देखने पर यानी साइड से देखने पर ये आपको विजिबल नहीं होगा क्योंकि आपको ये फ्रंट फेस दिख रहा होगा, बट ये पीछे की साइड एग्जिस्ट करता है। तो ये वाली जो साइड है, ये वाली जो एज है, इसी तरीके से इस कॉर्नर पर भी एक एज होगी, वो एज आपको डॉटेड दिखानी है, वो एज आपकी यहाँ पर होगी, ये वाली लाइन डॉटेड होगी। तो यहाँ पर हम सबसे पहले वो फेस बना देते हैं जो हमें विजिबल होगा। तो हम सबसे पहले यहाँ पर ट्रिम लिख करके ये हम हटा देते हैं यहाँ से। तो यहाँ हमारी जो है हिडन एज होगी, तो हम यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमने हिडन एज को इस रेड कलर से दिखाया था, तो ये हम यहाँ पर विजिबल कर देते हैं और उसके बाद हम लाइन पर क्लिक करेंगे, ऑब्जेक्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ से यहाँ तक हम एक ऑब्जेक्ट ड्रॉ कर देंगे। तो ये हमने शो कर दिया है यहाँ पर। ये देखिएगा, ये हमारा बेस है जो कि 50 का है और, और जो उसकी हाइट है वो 12 की है। ये देखिएगा, ये हमारा जो फेस है ये हमें विजिबल होगा जो कि 50 बाय 12 का होगा। ये जो डिस्टेंस है 12 थी और इस फेस के जस्ट पीछे की साइड ये कटआउट होगा, तो इसलिए हमने उसकी सिर्फ एक ही एज शो की है जो कि ये वाली होगी और वो हमने रेड कलर से डॉटेड शो की है। इसके बाद फ्रंट से देखने पर हमें ये वाली हाइट विजिबल होगी जो कि फ्रंट से देखने पर ये स्लोप विजिबल होगा और जिसकी हाइट यहाँ से जो वर्टिकल हाइट है वो 25 mm की होगी और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस 25 की होगी, यानी 25 बाई 25 की हमें ये विजिबल होगी। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और उसके लिए आपको यहाँ से प्रोजेक्शन ले लेना है। आप प्रोजेक्शन लेयर पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसको एक्स्ट्रा आगे बढ़ा दीजिएगा। देन इस क्रॉस सेक्शन से ऊपर की साइड जाएंगे आप यहाँ पर, तो यहाँ से वो स्टार्ट होगी और ऊपर की साइड तक जाएगी यहाँ तक, ठीक है। उसका प्रोजेक्शन आपको यहाँ से उसकी हाइट से मिल जाएगा। ये रही उसकी हाइट। तो ये है वो स्लोप जो आपको विजिबल होगा। तो अब इसको आपको डार्क बनाना है, तो ये आप यहाँ पर फिर से ऑब्जेक्ट लेयर पर क्लिक करेंगे और लाइन पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ। तो ये है आपका side view जो आपको विजिबल होगा। तो ये आपका कंप्लीट ड्रॉ हो चुका है। ये आपका front view है, ये आपका top view है और ये आपका side view है। इसके बाद ये जो यहाँ पर हमने एक्स्ट्रा लाइनें ड्रॉ की हैं इनको आप ट्रिम कर दीजिएगा। तो यहाँ से हम इनको ट्रिम कर देते हैं, ओके। और इसी तरीके से ये जो एक्स्ट्रा लाइंस हैं इनको भी हम ट्रिम कर देते हैं। तो ये भी हमने ट्रिम कर दी है। तो ये आपका एक isometric व्यू दिया हुआ था जिसको हमने यहाँ पर टू डायमेंशनल व्यू में कन्वर्ट किया है, यानी ऑर्थोग्राफिक व्यू में कन्वर्ट किया है। और ऑर्थोग्राफिक व्यू होता है आपका front view, top view और side view, यानी इस ऑब्जेक्ट के इस front view, top view और side view की हेल्प से आप इस isometric व्यू को भी बना सकते हैं। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरीके की वीडियोस को देखने के लिए please subscribe the channel. Thank you for watching.
Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.